जय हिंद दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel army achievers academy में। दोस्तों, आर्मी रैली भर्ती में जाते वक्त डॉक्यूमेंट तो आप लेके जाते ही हैं, मगर कुछ फॉर्मेट भी हैं जो आपको लेके जाना बहुत ज़रूरी है, जैसे कि एफिडेविट के फॉर्मेट और कैरेक्टर सर्टिफिकेट, फैमिली डिटेल वाला फॉर्मेट, इसके बाद medical no risk certificate, consent form, ऐसे बहुत सारे आपको अलग से भी सर्टिफिकेट बनवाने होते हैं, नोटरी करवानी होती है सरपंच के, प्रधान के, और इसके बाद में दोस्तों पुलिस के, प्रधान अध्यापक के। तो वो सारी चीज़ें कब बननी चाहिए, कितनी किस किस के साइन होने चाहिए और फॉर्मेट किस तरह से होना चाहिए, सारा तरतीब वाइज इस वीडियो में आपको दिखाऊंगा। तो वीडियो को अंत तक देखिएगा यार, क्योंकि आप डॉक्यूमेंट की वजह से अगर रिजेक्ट होते हैं तो ये समझ लो कि टैलेंट होते हुए भी आप सेलेक्ट ना हुए, ये एक बहुत बड़ी गलती हो जाती है। दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और नोटिफिकेशन बेल को सेट कर लेना ताकि लेटेस्ट अपडेट मिलते रहें आपको सबसे पहले। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों जैसा कि सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं कोविड नाइन्टीन के नेगेटिव सर्टिफिकेट से, जो कि मेडिकल सर्टिफिकेट के नाम से बनता है। ये आपको बनवाना है, चाहिए तो आप स्क्रीनशॉट लेते रहना और इसी सेम साइज़ में आपको उसको टाइप करवा लेना है और उसको लेके जाना है, ठीक है दोस्तों। और आप टाइप करते समय इसको एरियल बारह में रख सकते हैं और बनवा सकते हैं कहीं भी आप, ठीक है। तो आपको यहाँ पे आपके डॉक्टर का नाम लिखना है जहाँ से आप करवा रहे हैं और उसकी गवर्नमेंट हॉस्पिटल का नाम लिखेंगे। रजिस्टर नंबर दोस्तों है उसके जो मेडिकल लाइसेंस रजिस्टर नंबर है वो लिखेगा। एग्जामाइंड मतलब आपका जो नाम आएगा, सन ऑफ आपके पिताजी का नाम, डेट, और जो है यहाँ पे नेगेटिव है या फिर नहीं, वो सारा सब कुछ इसमें वो लिख देंगे। ध्यान रखने वाली बात यह है दोस्तों कि वहाँ पे आप गवर्नमेंट जो हॉस्पिटल है उसका स्टाम्प भी लगवाएंगे, डॉक्टर का स्टाम्प लगेगा और वो सारा अपना डिटेल इसमें फिल कर देगा, तभी मान्य होगा। इसके बाद दोस्तों नो रिस्क सर्टिफिकेट क्यों बनता है, क्योंकि दोस्तों आप जा रहे हैं भर्ती देखने के लिए इस कोविड नाइन्टीन की सिचुएशन में, तो आप जो ट्रेवल करते हैं या फिर भर्ती के दौरान अगर आपको कुछ होता है तो आपके गार्जियन या पेरेंट्स जो है ना आर्मी या गवर्नमेंट से कोई भी क्लेम नहीं करेंगे, इसलिए ये बनवाया जाता है। तो आपको इसमें आपका नाम नंबर लिखना है सिर्फ, और आप खुद साइन करेंगे और काउंटर साइन आपके पिताजी करेंगे, तो ये बन जाएगा। आपको सिंपली टाइप करके बनवाना है, सेम फॉर्मेट चाहिए तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए और आपको इसको एरियल बारह में रख के बनवा लीजिए, ठीक है। इसके बाद दोस्तों सजेस्टेड फॉर्मेट एफिडेविट का, तो एफिडेविट क्या होता है दोस्तों, एफिडेविट आपको बनवाना होता है। इसमें अभी आपको फ़ोटो लगवाना होगा 3.5 और 4.5 के सेंटीमीटर के साइज़ का, ठीक है। इसमें आपको क्या करना है, आपका नाम भर देना है और इसके बाद में आपकी कास्ट, सब कास्ट और रिलीजन, धर्म भर देना है, परमानेंट एड्रेस लिखना है, पोस्टल एड्रेस लिखना है और दोस्तों सारा आपका जो रेसिडेंशियल एड्रेस सारा इसमें भर देना है। इसमें सब कुछ डिटेल होता है, जैसे आप मैरिड हो अनमेरिड हो ये भी इसमें लिखा होता है, आप कोई सिविल केस में तो नहीं फंसे हो, फंसे हो तो उसके बारे में लिखो, ये सारा इसमें भर देना है दोस्तों। इसके बाद में एफआईआर केस कोई दर्ज है तो। इसके बाद दोस्तों बात आती है कॉन्सेंट सर्टिफिकेट की। तो कॉन्सेंट सर्टिफिकेट इसी के अंदर आ जाता है। तो कॉन्सेंट का मतलब होता है दोस्तों कि आपकी एज जो है अठारह से कम है और आप भर्ती देखने जा रहे हैं तो आपके पिताजी आपको अलाउ कर रहे हैं कि वयस्क नहीं है फिर भी जा रहा है बच्चा, तो वो इसमें साइन कर देंगे। तो बस ये दो लाइन का कॉन्सेंट सर्टिफिकेट हो जाता है। इसके बाद दोस्तों फिर इसमें ऑप्शन अलग अलग आते हैं कि आपके जो आप जो अथोराइज है आपके ब्रदर वगैरह का तो नाम, रेजिमेंट का नाम, उसके बाद में आप जो है सारा इसमें डिटेल भर देना है। और दोस्तों इसी तरह से आपको एक अलग से एफिडेविट बनवाना है, उसमें सारा डिटेल आपको यहाँ पे भी भरना है आपका एड्रेस से रिलेटेड। और इसके बाद फिर इसको साइन करवाने होते हैं दोस्तों। नीचे आप देख सकते हो यहाँ पे आप खुद साइन करेंगे ताकि वेरीफाई होगा कि आपने जो जानकारी भरी है वो सब सत्य है। और नोटरी करवानी होती है दोस्तों, फर्स्ट क्लास मजिस्ट्रेट के द्वारा नोटरी ज़रूर करवाएँ वरना अमान्य हो जाएगा। इसके बाद दोस्तों प्री वेरिफिकेशन सर्टिफिकेट या फिर कैरेक्टर सर्टिफिकेट भी इसको हम बोल सकते हैं, चरित्र प्रमाण पत्र। ये किस लिए होता है दोस्तों कि अगर आप मतलब जो बच्चे गलतियां करते हैं या फिर उनका हॉस्पिटल में केस दर्ज होता है, गांव में उनका कैरेक्टर अच्छा नहीं होता है, तो उसके लिए मांगा जाता है। तो दोस्तों इसमें आपका नाम आएगा, आपके रेसिडेंस का नाम, विलेज का नाम, तहसील, पोस्ट, स्टेट, पिन, सारा सब कुछ डिटेल भरने के बाद आपको क्या करना है कि दोस्तों इसमें सारा लिखा हुआ है कि आप जो है गुड मोरल कैरेक्टर है आपका और सारे अच्छी अच्छी बातें इसमें लिखी हुई है। अगर गलत होगी तो पुलिस इसको वेरीफाई नहीं करती है। इसके बाद यहाँ पे signature of officer on seal, तो ऑफिसर कौन है दोस्तों, यहाँ पे देखो मैं बताता हूँ कि कौन है ऑफिसर। यहाँ पे दोस्तों आप सरपंच से साइन ले सकते हैं, डिस्ट्रिक्ट पुलिस से साइन लेना है, हेडमास्टर, प्रिंसिपल से, ये तीन अलग अलग हैं, छः महीने के अंदर बने होने चाहिए। इसके बाद ये दोस्तों अलग है कि आर्मड फोर्सेस कमीशन ऑफिसर से भी आप ले सकते हो। ठीक है दोस्तों, तो ये बन गया। इसके बाद में आगे बताते हैं फैमिली डिटेल का। तो फैमिली डिटेल में दोस्तों आपको कैसे भरना है वो भी मैं बता देता हूँ। यहाँ पे आपके फादर, मदर, ब्रदर, सिस्टर सब कुछ भरना, मतलब जो आपके ब्लड रिलेटिव है, जो आपके खून का रिश्ता है, वही लोग इसमें नाम आएगा। डेट ऑफ बर्थ दोस्तों वही आएगी जो आधार कार्ड या उनके दसवीं के मार्कशीट में है, वही आपको लिखना है। ठीक है, तो इसके अलावा कुछ नहीं लिखें, आप पेन से इसको भर सकते हैं। इसके बाद में प्रूफ के तौर पे दोस्तों आपको वहाँ प्रोवाइड करनी होगी सिविल एजुकेशन, जैसा कि मैंने बताया, birth certificate, date of birth हो या फिर उनके पास उनका जो भी हो, वोटर आईडी हो या राशन कार्ड हो, जो उनके ऊपर लिखा है उसी के हिसाब से इसको फिल करना है, गलती ना करें। इसके बाद में आपको उसमें फ़ोटो चिपकाना है, मतलब सभी को खड़ा करो, फ़ोटो लो पोस्ट कार्ड के साइज़ में और फ़ोटो ले लो। पिताजी या भाई फौज में जो है उनका वर्दी में फ़ोटो साथ में होना चाहिए। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप ग्राम सरपंच से इसको साइन करवा लीजिए। ठीक है, तो ये सारे नॉर्मल ऐसे सर्टिफिकेट है दोस्तों कंपलसरी जो आपको लेके जाने होते हैं और बहुत से लोगों को पता नहीं होता मगर वो लेके नहीं जाते, फिर बाद में इसकी वजह से उनको वापस आना पड़ता है। तो दोस्तों आई होप सारी जानकारी आपको क्लियर हो चुकी होगी, सर्टिफिकेट और कैरेक्टर सर्टिफिकेट सारे जितने भी फॉर्मेट हैं। ऐसे ही वीडियो लेटेस्ट पाने के लिए प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए। अगले वीडियो में फिर मिलेंगे लेटेस्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।